हे गाइस, welcome और welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है Pumpkin Recipe, Pumpkin ki sabji, जिसको हम कद्दू भी बोलते हैं और काशी फल भी बोलते हैं। अलग-अलग जगह अलग-अलग नाम लिया जाता है इसका। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत इजी और बहुत क्विक और सिंपल तरीके से मैं ये रेसिपी बताने वाली हूँ। और I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे, तो प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिएगा कि मैंने किस तरीके से इसको बनाया है। और इसमें ज़्यादा सामग्री का यूज़ नहीं हुआ है, बहुत ही इजी बन जाता है और खाने के बाद तो और ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना कि मैंने इसको कैसे बनाया है। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके एक लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो ला सकें। तो प्लीज़ वीडियो एंड तक ज़रूर देखना और लाइक करना और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर करना। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये आधा किलो कद्दू लिया है, जिसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब ये जो छिलका है इसका, तो उसको मैं निकाल दूँगी और इसको छोटे-छोटे पीसेस में काट दूँगी। ज़्यादा छोटे पीसेस भी नहीं करूँगी मैं, तो इनको काट लेते हैं पहले। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने इनके छिलके निकाल कर इस तरीके से इसको काट लिया है। इतने साइज़ का मैंने काटा है। तो चलिए अब बाकी की सामग्री देख लेते हैं कि किन चीज़ों की और हमें ज़रूरत है। तो आगे की तैयारी शुरू करते हैं। तो ये सब्ज़ी मैं बिना प्याज लहसुन के बनाने वाली हूँ, तो ये सारी चीज़ें आज मैं यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले एक चम्मच ऑयल लिया है। ये बहुत ही कम तेल में ये सब्ज़ी बन जाती है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, आधा चम्मच धनिया पाउडर है और स्वाद के अनुसार नमक है। एक छोटी ग्रीन चिली है जिसको बारीक काट लिया है और यहाँ पे हींग ली है और ये आठ से दस करी पत्ते हैं और ये एक चम्मच जीरा है। तो ये सारी चीज़ें हम यूज़ करेंगे। तो चलिए हम सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। और नेक्स्ट मैं यहाँ पे एक सूखी लाल मिर्च भी लूँगी, ये तड़के में डालने के लिए। तो चलिए फिर हम सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है। अब मैं इसमें जो ऑयल लिया था एक चम्मच उसको डाल दूँगी। तो ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। तो ये एक चम्मच जीरा था, उसको डाल देंगे हम।
नेक्स्ट मैं यहाँ पे ये हींग डालूँगी और साथ ही साथ मैं इसमें करी पत्ते और हरी मिर्च जो ली थी उसको डालूँगी और सूखी लाल मिर्च भी मैं साथ में डाल दूँगी। ये हरी मिर्च भी मैं डाल देती हूँ इसमें और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और गोल्डन ब्राउन हो जाने देते हैं जीरे को। तो ये देखिए अच्छे से ये मिक्स हो चुका है और गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हमने जो यहाँ पे कद्दू के पीसेस करके रखे थे उसको हम ऐड कर देंगे। ये सब्ज़ी बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी भी लगती है। तो अब हम इनको मिक्स कर देते हैं पहले। तो ये देखिए मिक्स कर दिया है मैंने। अब इसको मैं एक मिनट के लिए भाप में पका लूँगी। तो एक मिनट हो चुके हैं। ये देखिए, तो अभी हम इसको थोड़ा सा और चला देंगे ताकि सब्ज़ी नीचे ना चिपके। अब हम इसमें जो ड्राई मसाले लिए थे उनको डालेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर नमक ऐड करूँगी। नमक का आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। नेक्स्ट धनिया पाउडर, नेक्स्ट मैं इसमें लाल मिर्च डालूँगी और हल्दी पाउडर डालूँगी और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये सब्ज़ी हम बार-बार नहीं चलाएंगे क्योंकि कद्दू जो होता है बहुत जल्दी पक जाता है और अगर हम इसको बार-बार चलाएंगे तो ये टूटने लगता है। तो अब हम इसको ढक के दो से तीन मिनट तक पका लेते हैं भाप में। तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं। ये देखिए सब्ज़ी ऑलमोस्ट हमारी बन चुकी है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कद्दू भी अच्छे से पक चुका है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इस सब्ज़ी को बनाने में, बहुत जल्दी बन जाती है। तो चलिए अब हम इसको एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। दिखने में तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लग रही है और खाने में तो और ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो ये मैं बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। I hope आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। बहुत ही जल्दी ये, बहुत ही क्विकली ये बन जाती है सब्ज़ी, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो कद्दू की सब्ज़ी एकदम रेडी है। आप गर्मा गर्म पूरी के साथ, पराठे या रोटी किसी के भी साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को।
सो गाइस, kaddu ki sabji की recipe एकदम तैयार है। अगर आपके लिए ये video हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ लाइक करें। आपके एक लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें और मेरे channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई video डालूं तो सब सबसे पहले आप तक पहुंचे। और अगर आप ये recipe ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट recipe के साथ या अदर कोई एक video के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।